नमस्कार, मैं हूं Dinesh Pathak और career mantra के इस एपिसोड में Supreme Court के बहुचर्चित मामले में दिए गए फैसले के मद्देनजर कुछ तथ्य पर ध्यान दिलाने का प्रयास करने वाला हूं। यह प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद जरूरी है। Supreme Court का एक फैसला हाल फिलहाल चर्चा में है। यह फैसला चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर आए आदेश पर केंद्रित है। पाँच सदस्यीय संविधान पीठ के अध्यक्ष जस्टिस केएम जोसेफ ने बीते गुरुवार फैसला सुनाते हुए व्यवस्था दी कि अब से प्रधानमंत्री, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष और chief justice ऑफ इंडिया का पैनल चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करेगा। सुनने में यह फैसला बड़े बदलाव का संकेत लगता है, पर है नहीं। एक तो ताजे फैसले का 2024 के लोकसभा चुनाव पर कोई असर नहीं पड़ने जा रहा है। चुनाव फिलहाल मौजूदा मुख्य चुनाव आयुक्त ही कराएंगे। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि मौजूदा मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार फरवरी 2025 में रिटायर होंगे। चुनाव आयुक्त अनूप चंद पांडे फरवरी 2024 में रिटायर होंगे। चुनाव आयुक्त अरुण कुमार गोयल दिसंबर 2027 में रिटायर होंगे। चुनाव आयुक्तों के कामकाज और उनकी नियुक्ति में पारदर्शिता का यह मामला 2018 से Supreme Court में था। कई याचिकाएं इसमें पड़ी हुई थी। पांच जजों की संविधान पीठ ने 17 नवंबर 2022 से सुनवाई शुरू की। 18 नवंबर को भारी उद्योग मंत्रालय के सचिव अरुण गोयल को वीआरएस मिल गया और अगले ही दिन यानी 19 नवंबर को प्रधानमंत्री की सिफारिश पर अरुण गोयल को चुनाव आयुक्त बना दिया गया। उन्होंने 21 नवंबर 2022 को ज्वाइन कर लिया। 23 नवंबर को हुई अगली सुनवाई में Supreme Court ने कहा कि सुनवाई के बीच नियुक्ति नहीं होनी चाहिए थी, खासकर जबकि ये पद 15 मई 2022 से खाली था। पीठ ने नियुक्ति से जुड़े दस्तावेजों की जांच करने की बात कही। अटॉर्नी जनरल से चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की प्रक्रिया भी बताने को कहा। इसके बाद कई सुनवाई के बाद 2 मार्च 2023 को जब संविधान पीठ का फैसला आया तो उसमें चुनाव आयुक्त अरुण गोयल की नियुक्ति को लेकर कोई आदेश नहीं था, कोई बात नहीं कही गई। मतलब यह कि मौजूदा मुख्य चुनाव आयुक्त और दो में से एक चुनाव आयुक्त 2024 के लोकसभा चुनाव तक अपने पदों पर बने रहेंगे। Supreme Court का यह फैसला मौजूदा नए चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति के समय ही लागू होगा। अभी जो व्यवस्था है चुनाव आयुक्त चुने जाने की, उसे भी जान लेते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति अभी तक पूरी तरह से केंद्र सरकार के हाथ में है। भारत सरकार के सचिव या राज्यों में मुख्य सचिव रहे अफसरों की एक सूची मोटे तौर पर तैयार होती है। यह कितनी भी लंबी हो सकती है। इन्हीं में से तीन नाम पर विचार विमर्श की परंपरा है। कई बार प्रधानमंत्री इनसे मिलकर बातचीत के बाद अंतिम फैसला लेते हैं। इसके बाद प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के पास अपनी सिफारिश भेजते आए हैं। कार्यकाल पैंसठ साल की उम्र या अधिकतम छह वर्ष का कार्यकाल, जो भी पहले हो, मान्य है। Supreme Court के फैसले के बाद भी नामों की सिफारिश सरकार ही करेगी। किसे मुख्य चुनाव आयुक्त बनाना है और किसे आयुक्त बनाना है, इसके लिए पहले नाम सुझाए जाते हैं।
आगे भी ऐसा ही होगा। कानून मंत्रालय नाम सुझाएगा, फिर उन्हीं नामों में से किसी एक को प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और chief justice ऑफ इंडिया का पैनल फाइनल करेगा। माना जा रहा है कि ऐसे मामलों में बहुत विरोध की स्थिति नहीं बनती। कुछ जानकार यह भी कह रहे हैं कि सरकार Supreme Court के ताजे फैसले को चुनौती दे सकती है, पर सरेदस्त इसकी कोई जरूरत नहीं लगती। पांच जजों की संविधान पीठ ने एकमत होकर फैसला सुनाया है। जब भी संविधान पीठ का फैसला एकमत रहा है, उसके खिलाफ केंद्र सरकार की ओर से चुनौती दिए जाने की नजीर नहीं दिखती। हालांकि संसद कोर्ट के इस फैसले को बदल सकती है, यह सरकार के हाथ में। यूं भी Supreme Court ने अपने आदेश में स्पष्ट कहा है कि यह प्रोसेस तब तक लागू रहेगा जब तक संसद चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर कोई कानून नहीं बना लेती। चुनाव आयुक्त कितने हो सकते हैं, इसे लेकर संविधान में कोई खास व्यवस्था फिक्स नहीं है। संविधान का अनुच्छेद 324 दो कहता है कि चुनाव आयोग में मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त हो सकते हैं। यह राष्ट्रपति पर निर्भर करता है कि इनकी संख्या कितनी होगी। आज़ादी के बाद देश में चुनाव आयोग में सिर्फ मुख्य चुनाव आयुक्त हुआ करते थे। 16 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को प्रधानमंत्री राजीव गांधी की सरकार ने दो और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की। इससे चुनाव आयोग एक बहुसदस्यीय निकाय बन गया। उस वक्त कहा गया कि यह पहल मुख्य चुनाव आयुक्त आरवीएस पेरिशास्त्री के पर कतरने के लिए की गई थी। 2 जनवरी 1990 को बीपी सिंह की सरकार में नियमों में संशोधन किया गया और चुनाव आयोग को फिर से एक सदस्यीय निकाय बना दिया गया। 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को पीवी नरसिंह राव सरकार ने फिर अध्यादेश के जरिए दो चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति को मंजूरी दे दी। तब से चुनाव आयोग में मुख्य चुनाव आयुक्त के साथ दो चुनाव आयुक्त चले आ रहे हैं। अब आप समझ गए होंगे कि इस फैसले का कितना असर चुनावी सिस्टम पर पड़ने वाला है। नमस्कार।